Hey everyone, welcome to another video. और आज का टॉपिक है voice, active passive voice. इस लेक्चर को हम तीन वीडियोस में पूरा करेंगे। फर्स्ट में basic sentences, assertive sentences, second में इंटेरोगेटिव, इंपेरेटिव और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस, और लास्ट वीडियो में worksheet. So keep watching. Voice मतलब बात बोलने का तरीका। हम दो ही तरह से बात बोल सकते हैं, या तो काम कौन कर रहा है उस पर फोकस डालकर, या फिर क्या काम हो रहा है उस पर फोकस डालकर। कोई तीसरा वे है? नोप। सो यहाँ पर पूरा गेम है फोकस का। किस चीज पर फोकस है सेंटेंस में, वही सेंटेंस का स्टार्टिंग बन जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, मैं इंग्लिश पढ़ा रही हूँ, मैं voice पढ़ा रही हूँ। किस पर फोकस है? काम कौन कर रहा है? मैं, मुझ पर। तो सेंटेंस का स्टार्टिंग बन जाएगा आई। वहीं पे दूसरा वे होगा क्या काम हो रहा है, इंग्लिश पढ़ाने का काम हो रहा है, तो वो स्टार्टिंग बन जाएगा, जिसे हम बोलेंगे इंग्लिश पढ़ाई जा रही है, right? Any other way? No. तो अब बात करते हैं Active se passive या वाइस वर्सा passive से Active बनाने का। तो Active voice के सेंटेंस कैसे बनते हैं? सब्जेक्ट इंसान जो काम कर रहा है, then helping verb और वर्ब जो कि चेंज होते रहते हैं अकॉर्डिंग टू the tense, फिर ऑब्जेक्ट। इजी। Passive voice उससे भी ज्यादा इजी है। सबसे पहले ऑब्जेक्ट, then helping verb, हाँ जो कि चेंज होंगे according to the tense, but verb सिर्फ और सिर्फ थर्ड फॉर्म, एंड लास्ट में बाय सब्जेक्ट। और ज्यादा इजी वे में समझते हैं। चलिए एक टेबल बनाएंगे जिसके लिए टेंसेस के अकॉर्डिंग आपको हेल्पिंग वर्ब और वर्ब की फॉर्म याद होनी चाहिए। स्टार्ट करते हैं प्रेजेंट टेंस से। Active में प्रेजेंट सिंपल, सब्जेक्ट, then कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं, वर्ब का first form, then object. Subject is या are plus verb first form, I N G, then object. Is या आर आपको खुद चूज करना है। Is singular के साथ, आर प्लूरल के साथ। डिटेल में इस पे ऑलरेडी एक वीडियो है, वो देख सकते हैं। परफेक्ट, सब्जेक्ट, then has या have, then object. Has have में से भी चूज करना है, has singular, have plural. Perfect continuous, subject plus has या हैव, दोनों के साथ बीन प्लस ऑब्जेक्ट, राइट? अब इसका passive बनाते हैं। Passive बनाना इजी कैसे है? सबसे पहले परफेक्ट कंटिन्यूअस का passive बनता ही नहीं, इसे हटा दीजिए। बचे तीन। अभी हेल्पिंग वर्ब और वर्ब ही चेंज होना है। सबसे पहले यहाँ पे object object object, subject last में चला जाएगा और उससे पहले बाय लग जाएगा, राइट। बचा क्या? हेल्पिंग वर्ब और वर्ब। वर्ब का passive में बिना दिमाग लगाए, बिना सोचे समझे वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म, राइट। इजी। क्या बचा? सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब। तो प्रेजेंट सिंपल में कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं होता। passive में आपको हेल्पिंग वर्ब बोरो करना पड़ेगा। बचपन में मैथमेटिक्स में सबसे पहले जब सब्ट्रैक्शन सीखा था तो याद है जब हम माइनस करते थे, अगर नंबर छोटा है उसमें से बड़ा नंबर आपको माइनस करना है तो साइड के नंबर से नंबर बोरो करना पड़ता था। बस वही, यहाँ पर कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो नीचे वाली लाइन में से इज या आर बोरो करेंगे। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में already is are V one I N G है, इज आर कहीं भी नहीं जाएगा, यहीं पे साथ में एक वर्ड ऐड होगा। वो तो होना ही था, कुछ कॉम्प्लिकेशंस तो ज़रूरी है ना, इजी लाइफ हमारी इंग्लिश को अच्छी नहीं लग रही थी। तो यहाँ पे ऐड होगा बीइंग। कैसे याद करेंगे? यहाँ I N G, तो यहाँ भी I N G वाला वर्ड इज बीइंग या फिर आर बीइंग, राइट। परफेक्ट में क्योंकि हैज हैव ऑलरेडी है, ये कहीं नहीं जाएगा, कुछ भी बोरो नहीं करना, हैज या हैव प्लस बीन लगाना है आपको, ठीक है। बीन और बीइंग याद रखिए, बी ई बी ई वाले वर्ड हैं, I N G में I N G वाला और जो बचा उसमें बीन। सेम ऐसे ही पास्ट में आ जाइए, ये पास्ट के Active सेंटेंसेस अब passive में, क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट के साथ कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है, we to है, ऐसा कहीं और कॉम्बिनेशन होता है, कहीं नहीं, सिर्फ और सिर्फ पास्ट सिंपल में। पास्ट में आपको पता है क्या हेल्पिंग वर्ब आते हैं, वॉज या वर आता है, यहाँ पे बोरो कर लेंगे। ऐसे याद नहीं रहता तो टेबल बनाकर फटाफट देख लीजिएगा, सेकंड लाइन से बोरो करेंगे, वॉज या वर, वर्ब ऑलरेडी है। सेकंड कंटिन्यूअस में वॉज वर ऑलरेडी है, कुछ भी नहीं बोरो करेंगे, कुछ भी नहीं हटाएंगे, वॉज या वर एज इट इज, क्योंकि I N G है तो I N G वाला वर्ड बीइंग लगा देंगे। परफेक्ट हैड ऑलरेडी है, कुछ भी बोरो नहीं करेंगे, हैड ऐसा कैसा आएगा और बी ई वाला वर्ड बीन यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। परफेक्ट कंटिन्यूअस में passive नहीं बनता, इजी। फ्यूचर में आ जाएंगे, फ्यूचर सबसे ज्यादा इजी है, लास्ट का passive नहीं बनता, सेकंड का passive भी नहीं बनता, ये कांग्रेट्स। अभी सिंपल will ऑलरेडी है हेल्पिंग वर्ब, तो विल को एज इट इज लिखेंगे। यहां से बी ई बी, मैंने बोला था ना थोड़ी कॉम्प्लिकेशंस तो जरूरी है, तो बी ई बी यहां पर लगा देंगे, बन गया passive. थर्ड में आइए, विल हैव ऑलरेडी है, will have as it is लिखेंगे, थर्ड वाली लाइन में परफेक्ट में बीन आपको लगाना है, B double E N been, क्योंकि I N G वाले सेंटेंसेस का passive बन ही नहीं रहा तो बीइंग कहीं भी यूज नहीं होगा। और ये हो गया आपका पूरा passive complete, I mean assertive sentences का passive कंप्लीट। इससे भी ज़्यादा इजी वे में समराइज कीजिए। सिंपल सेंटेंसेस में जहां हेल्पिंग वर्ब नहीं होता, सेकंड लाइन से कंटिन्यूस से हेल्पिंग वर्ब बोरो कर लेंगे, कंटिन्यूस में I N G वाला वर्ड लगा देंगे बीइंग, परफेक्ट में बी डबल ई एन लगा देंगे और लास्ट का passive बनता ही नहीं है। सो फटाफट press the notification bell and subscribe button so that you find next video as soon as I'll upload. Till then, take care. Bye bye.